So hey what's up guys, welcome back. So आज मैं आपको कुछ इस तरह की फ़ोटो को एडिट करके सिखाने वाला हूं। तो अगर आपको इस फोटो को कैसे एडिट करते हैं सीखना है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको उस फोटो को ऐड कर लेना होगा जिसको आपको एडिट करना है। Then उसके बाद में आपको इसका बैकग्राउंड रिमूव कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी रिमूव कर लिया है। चलेंगे हम लोग ऐड फोटो के ऊपर। ऐड फोटो के ऊपर जाने के बाद में हम लोग उस फोटो को यहाँ से ऐड कर लेते हैं कुछ इस तरह से। इसके ऊपर से हम लोगों को एडजस्ट कर लेना होगा। तो कुछ इस तरह से हम लोग फ़ोटो को एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद में अब आपको क्या ऐड फ़ोटो पे चलना होगा। ऐड फ़ोटो पे जाने के बाद में अब आपको ये जो पी एन जीज़ वगैरह हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो इस तरह से इसको हम लोग इस तरह से बड़ा कर लेंगे। एंड उसके बाद में अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर इसको मूव डाउन कर देंगे। इतना होने के बाद में आपको फिर से ऐड फोटो पे चलना होगा। ऐड फोटो में जाने के बाद में फिर से हम लोग पी एन जीज़ को ऐड करेंगे। इस वाली को ऐड करेंगे तो यहाँ से हम लोग कुछ इस तरह से कर देंगे। एंड इतना होने के बाद में फिर से ऐड पर जाएंगे एंड फिर से अपनी पीएनजी को ऐड करेंगे। तो इस तरह से होने के बाद में इस तरह से होगा। तो यहाँ पर हम लोग कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। एंड इरेज वाले ऑप्शन पे जाने के बाद में इरेज पर क्लिक करेंगे और ये इतना सारा सब कुछ इरेज कर देंगे। सिर्फ हम लोगों के जो माथे पर ये टीका टाइप का होना चाहिए तो इतना रखेंगे। एंड उसके बाद में यहाँ से टिक करेंगे, then छोटा कर देंगे हम लोग एंड सेट कर देंगे। उसके बाद में फिर से हम लोग क्या करेंगे, ऐड फोटो पे चलेंगे एंड इसी वाली पीएनजी को फिर से ऐड कर लेंगे हम लोग। एंड फिर से एडजस्ट करेंगे इसको एंड फिर से हम लोग इसको इरेज कर देंगे। एंड फिर से टिक करेंगे, then फिर से इसी पीएनजी को हम लोग फिर से ऐड कर लेंगे, या तो फिर इसको आप यहाँ से डुप्लीकेट कर सकते हो, तो इधर आप इसको सेट कर सकते हो। एंड उसके बाद में फिर से हम लोग ऐड पर चलेंगे एंड फिर से यहाँ से उस पीएनजी को हम लोग ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से एंड फिर से इरेज कर देंगे हम लोग एंड यहाँ से डन कर देंगे। इतना होने के बाद में फिर से ऐड फोटो पर चलेंगे। ऐड फोटो में जाने के बाद में आपको फिर से इस वाले पीएनजी को ऐड कर लेना होगा। तो यहाँ से मैंने इस तरह से इसको ऐड कर लिया है। इतना होने के बाद में आपको इरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पर फेस से थोड़ा सा इसको रिमूव कर देना है एंड डन कर देना है। इतना होने के बाद में अब आपको यहाँ से डन कर देना है। एंड अब हम लोग मिलते हैं सीधे lightroom ऐप के ऊपर। तो यहाँ पर अपना इस तरह से ओपन हो चुका है। एंड अब आपको यहाँ पर एक ऑटो का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे तो अपना कलर एडजस्ट हो जाएगा। Then उसके बाद में फिर से आपको क्या करना होगा, आपको कलर वाले ऑप्शन पे जाना है। Then आपको टेम्परेचर जो है वो थोड़ा सा माइनस पे कर देना है। तो यहाँ पर हम लोग माइनस कर देते हैं। उसके बाद में फिर से कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड जो अपना फेस का है उसको थोड़ा सा हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं। एंड उसके बाद में अब आपको ग्रीन वाले पे क्लिक करना है एंड इधर से थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद में येलो वाला एडजस्ट कर लेते हैं।
एंड then यहाँ से डन कर देंगे। डन करने के बाद में अब आपको क्या करना है, आपको सबसे ऊपर मास्किंग का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, प्लस वाले पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको रेडियल ग्रेडियंट पे क्लिक करना है। Then आपको फेस के ऊपर कुछ इस तरह से कर लेना होगा एंड उसके बाद में इसको एडजस्ट कैसे करेंगे ये बता देता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप इस पर आपको लाइट वाला ऑप्शन मिलेगा, एक्सपोजर को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है फेस पे कुछ इस तरह से, और कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा हम लोग प्लस कर वन कर लेंगे। और उसके बाद में अब हम लोग ब्लैक को माइनस करेंगे एंड वाइट को थोड़ा सा प्लस करेंगे। इतना होने के बाद में बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से अपना हो चुका है बिफोर एंड आफ्टर। तो यहाँ से कुछ इस तरह से अपना ये फोटो बन के रेडी हो चुका है। एंड सेव करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड सेव टू डिवाइस।